नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। देखिए तो दोस्तों, जितने भी स्टूडेंट jssc CGL exam के लिए तैयारी कर रहे हैं, आप लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया सेशन हर रोज़ पाँच बजे सुबह के क्लास होती है। आप लोग जरूर इस क्लास में हिस्सा लीजिए दोस्तों, टेस्ट दीजिए। Jharkhand GK के कुल मिलाकर चालीस क्वेश्चन आप लोग का टेस्ट होता है, बीस से पच्चीस मिनट का समय लगता है दोस्तों, ज़्यादा नहीं लगता है। तो ज़रूर दोस्तों आप लोग जो है इस टेस्ट में हिस्सा लीजिए और अच्छे मार्क्स दोस्तों आप लोग आप लोग लाएँ, ताकि दोस्तों आप लोग एग्जाम में जो है अगर यदि आप लोग टेस्ट देते हैं और अच्छे मार्क्स लाते हैं, नहीं भी लाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, एग्जाम तक दोस्तों आप लोग का जो है मतलब लेवल आप लोग का अच्छा हो जाएगा और एग्जाम में दोस्तों आप लोग अच्छा स्कोरिंग कर पाएंगे। जी हाँ, चलिए सो एक एक करके सारे क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कैसे के यहाँ पर जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए सारे क्वेश्चन यहाँ पर सेम जो एग्जाम बेस्ड क्वेश्चन यहाँ पर लेकर के आए हैं दोस्तों आप लोगों के लिए। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है, ब्रिटिश द्वारा तिलका मांझी को फांसी दी गई थी, कब दिया गया था दोस्तों आप लोग को ये आंसर आपको बताना है। ब्रिटिश द्वारा जो है तिलका मांझी को देखिए फांसी जो है कब दिया गया था। क्वेश्चन नंबर वन का देखिए आंसर होगा दोस्तों सत्रह सौ पचासी आप लोग का देखिए इसमें जो है सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, झारखंड क्षेत्र स्वायत्त परिषद का गठन जो है हुआ था, आपको कब हुआ था आपको ये बताना है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर टू, तो दोस्तों देखिए इस क्वेश्चन का जो है सही आंसर होगा बी नंबर, ठीक है, उन्नीस सौ पंचानवे। दोस्तों यहाँ आप लोग को यहाँ पर बताना है जो है यहाँ पर उन्नीस सौ पंचानवे देखिए यहाँ पर हो ईयर है, तो मंथ में दोस्तों मंथ और ईयर आप लोग को देखिए साथ में बताना है। जैसे मान लीजिए मान लीजिए अगस्त में हुआ तो यहाँ पर देखिए कितना अगस्त को और कितना ईयर, तो उन्नीस सौ पंचानवे है दोस्तों। तो आपको बताना है दोस्तों यहाँ पर जो है कौन सा मंथ में और कितने तारीख को यह हुआ था दोस्तों झारखंड के स्वायत्त परिषद का गठन। जरूर कमेंट कीजिएगा दोस्तों, कमेंट का आप लोग का इंतजार है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह है, यूल रूल यूल रूल अठारह सौ छप्पन झारखंड के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र के लिए लागू किया गया था? तो बताना है तो, तो आप लोग को बताना है। तो देखिए यूल रूल अठारह सौ छप्पन झारखंड के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में देखिए लागू किया गया था यूल यूल रूल। देखिए इस रूल का नाम है, पहली बार बहुत सारे स्टूडेंट्स ने सुने होंगे। इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा सी नंबर, ठीक है, यानी संथाल परगना देखिए आप लोग का जिसमें राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, आप हमारे टेलीग्राम को अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों। इसका Pdf आप लोग को देखिए टेलीग्राम पर मिल जाता है और साथ ही दोस्तों आप लोग यहाँ टेलीग्राम में देखिए क्विज स्टार्ट हो चुका है, तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। Jharkhand GK सारा क्वेश्चन देखिए रटा जाएगा दोस्तों। आप लोग जैसे जैसे हम आपको बता रहे हैं तो आप लोग सेम आप लोग को देखिए ये सब करना है। झारखंड में आप लोग का देखिए अच्छा मार्क्स आएगा, ये मेरा गारंटी है सर। जी हाँ, यहाँ पर देखिए थर्टी एट, थर्टी सिक्स एकदम झारखंड में आप लोग Jharkhand GK में आप एग्जाम में बना करके आइएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, और वो भी दोस्तों कॉन्फिडेंस होकर सही मार्क आइएगा। यहाँ पर देखिए झारखंड के किस जिले में गौतम बुद्ध वन्य जीव अभ्यारण्य स्थित है, आपको बताना है दोस्तों। झारखंड के किस जिले में गौतम बुद्ध वन्य जीवन अभ्यारण्य स्थित है।
क्वेश्चन नंबर फोर दोस्तों, इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा सी नंबर, ध्यान रखिए कोडरमा में दोस्तों, ठीक है। गौतम गौतम बुद्ध वन्य जीव अभ्यारण्य झारखंड के किस जिले में स्थित है? देखिए कोडरमा आप लोग का जो इसमें सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बढ़ते हैं सो क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, संथाली भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में वर्ष डैश में शामिल किया गया था, आपको बताना है कब जो है शामिल किया गया। संथाली भाषा संविधान की आठवीं सूची में वर्ष डैश में शामिल किया गया, 2001, 2003, 2002, 2000। क्वेश्चन नंबर फाइव दोस्तों, तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो आप लोग का सही आंसर होगा बी नंबर, वर्ष 2003 में देखिए यहाँ पर जो है आप लोग का राइट आंसर होगा। तो ध्यान रखना है दोस्तों, यहाँ पर जो है संथाली भाषा संविधान के आठवीं अनुसूची में 2003 में जो है शामिल किया गया। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं, अगला अगला क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मुख्यमंत्री ग्राम सेतु योजना किस वर्ष शुरू की गई? क्वेश्चन नंबर सिक्स दोस्तों, और इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा सी नंबर, 2001 में जो है मुख्यमंत्री ग्राम सेतु योजना की जो है शुरुआत की गई है। तो ध्यान रखना सो मुख्यमंत्री ग्राम सेतु योजना की शुरुआत 2001 में की गई। अगला क्वेश्चन देखना है सो क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, सरकार प्रत्येक वर्ष प्रत्येक विधायक को जो है एमएलए स्कीम के तहत डैश करोड़ रुपए देती है। तो दोस्तों देखिए आपको बताना है सरकार प्रत्येक वर्ष प्रत्येक एमएलए विधायक को जो है स्कीम के तहत एमएलए स्कीम के तहत जो है कितने करोड़ रुपए देती है दोस्तों। दोस्तों देखिए इस क्वेश्चन का जो आप लोग यहाँ पर सही आंसर होगा डी नंबर, ठीक है। तो कितना देखिए आप होता है आप लोग को देखिए आंसर देना है। यहाँ पर देखिए चार करोड़ रुपए इसका जो है आप लोग का सही आंसर होता है, ठीक है। हालांकि दोस्तों इसका जो है मतलब बढ़ाने का ये निर्णय किया है सरकार ने, पता नहीं ये बढ़ेगा कि नहीं, लेकिन चार करोड़ दोस्तों आप लोग का जो है अभी आप लोग का जो है सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर एट के बारे में बात करते हैं। मुख्यमंत्री विकास योजना से संबंधित है, आपको बताना है मुख्यमंत्री विकास योजना से डैश संबंधित है। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा सो ए नंबर, ठीक है, राज्य के जो है सर्वांगीण विकास के लिए, ठीक है, मुख्यमंत्री विकास योजना से संबंधित है राज्य के सर्वांगीण विकास, ए नंबर आप लोग का देखिए इसमें जो है सही आंसर होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं question number nine, Jharkhand tourist home stay योजना की शुरुआत कब हुई थी? आपको बताना है झारखंड टूरिस्ट होम स्टे योजना की शुरुआत कब हुई थी। क्वेश्चन नंबर नाइन, इस क्वेश्चन का देख दोस्तों सही आंसर होगा सी नंबर, ध्यान रखिएगा 2009 आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा। झारखंड टूरिस्ट होम स्टे योजना की शुरुआत जो है कब हुई थी? तो 2009 आप लोग का जो इसमें सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन दोस्तों, मुख्यमंत्री दाल भात योजना के तहत जो है प्रति प्लेट डैश रुपए की दर जो है भोजन मुहैया कराया जाता है। तो कितना होगा दोस्तों इसमें आप लोग को देखिए आंसर देना है, प्रति प्लेट कितने रुपए जो है भोजन मुहैया कराया जाता है। तो दोस्तों इसका जो है सही आंसर होगा बी नंबर, जो प्रति प्लेट पाँच रुपये के दर से जो है आप लोग का जो है दिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए आईसीडीएस, ठीक है, आईसीडीएस का संचालन डैश के माध्यम से किया जाता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, आईसीडीएस का संचालन डैश के माध्यम से किया जाता है।
दोस्तों इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा ए नंबर, यानी आंगनबाड़ी केंद्र आप लोग का जो है सही आंसर होगा, ठीक है। दोस्तों आप लोगों को कमेंट करना आईसीडीएस का जो है फुल फॉर्म क्या होता है। अगला क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, झारखंड सरकार की घोषणा के तहत स्वतंत्रता सेनानियों की पेंशन राशि तीन हजार रुपये से बढ़ाकर डैश कर दी कर दी गई है। आपको बताना है झारखंड सरकार की घोषणा के तहत स्वतंत्रता सेनानियों की पेंशन राशि तीन हजार से रुपये बढ़ा करके कितना कर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, इस क्वेश्चन का जो है सही आंसर होगा सी नंबर, ध्यान रखना सो पाँच हज़ार रुपये जो है कर दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दो हज़ार रुपये और बढ़ा दिया गया है, यानी सो यहाँ पर तीन हज़ार पहले था और यहाँ पर दो हज़ार बढ़ा करके जो है पाँच हज़ार रुपये किया है। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी योजना झारखंड सरकार से संबंधित है, आपको बताना है, ठीक है। देखिए ये रहा आप लोग का चार ऑप्शन दोस्तों, इस चार ऑप्शन में कोई एक ऑप्शन आप लोग का सही होगा। सभी लोगों के लिए शिक्षा, लक्ष्मी लाडली योजना, एनसीसी कैंप के प्रत्येक विद्यालय में होना, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है देखिए, तो देखिए इसका जो है सही आंसर होगा सो लक्ष्मी लाडली योजना आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से झारखंड का कौन सा प्रखंड पेशा में सम्मिलित नहीं है, आपको बताना है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा निम्नलिखित में से देखिए झारखंड का कौन सा प्रखंड जो है पेशा में सम्मिलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए, इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा डी नंबर दोस्तों, लेसलीगंज आप लोग का देखिए इसमें जो है राइट आंसर होगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा जो है झारखंड का कौन सा प्रखंड पेशा में देखिए सम्मिलित नहीं है, तो लेसलीगंज आप लोग का जो है सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन के बारे में बात करते हैं, देखिए जनजातीय परामर्शी परिषद के अध्यक्ष इनमें से कौन होते हैं, आपको बताना है। जनजातीय परामर्शी परिषद के अध्यक्ष इनमें से कौन होते हैं? राज्यपाल, मुख्यमंत्री, जनजातीय मामलों के मंत्री, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन दोस्तों, और इसका जो है सही आंसर होगा ध्यान रखिएगा बी नंबर, मुख्यमंत्री आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा। जनजातीय परामर्शी परिषद के जो है अध्यक्ष इनमें से कौन होता है, तो मुख्यमंत्री जो है आप लोग का जो है सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, और यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, और डैश जो है राज्य सरकार के प्रधान एवं डीसी को जो है संप्रेषण द्वारा जोड़ने वाली कड़ी है, आपको बताना है। सो डैश राज्य सरकार डैश राज्य सरकार के प्रधान एवं डीसी को संप्रेषण द्वारा जोड़ने वाली कड़ी है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा बी नंबर दोस्तों, डिविजनल कमिश्नर आप लोग का जो है इसमें राइट आंसर होगा, ठीक है। तो ध्यान रखना सो डैश राज्य सरकार के प्रधान एवं डीसी को जो है संप्रेषण द्वारा जोड़ने वाली कड़ी है, तो सब डिविजनल कमिश्नर आप लोग को जो है कमिश्नर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं, और यहाँ पर बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। देखिए डैश म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का औपचारिक प्रधान होता है, डैश म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का औपचारिक प्रधान होता है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा दोस्तों, ध्यान रखिए इसमें बी नंबर देखिए आप लोग का जो है सही आंसर होगा, मेयर आप लोग का देखिए इसमें जो है राइट आंसर होगा, ठीक है। मेयर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का जो है औपचारिक प्रधान होता है।
आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं, बहुत ही बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन है। ये रहा आप लोग का 18। निम्नलिखित देखिए निम्न में से कौन सा जो है नदियों और उनके मूल का जो है सही मिलान नहीं है, आपको बताना है, ठीक है। ये रहा देखिए आप लोग का ऑप्शन, आप लोग आंसर आप लोग को देखिए सही देना है दोस्तों। तो दोस्तों देखिए क्वेश्चन नंबर 18 है आप लोग का, और इसका जो है आप लोग का सही आंसर होगा सो डी नंबर, ठीक है। टैगोर पहाड़ी से जो है दक्षिण कोयल नदी आप लोग का जो है बिल्कुल ये गलत हो मिलान है, मिलान है, और ये दोस्तों डी नंबर आप लोग का जो है सही हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 19। देखिए क्वेश्चन नंबर 19 कुछ इस तरह दोस्तों कि तिलैया बांध झारखंड के कोडरमा और हजारीबाग जिले के निकट स्थित पहला बांध और जल विद्युत केंद्र है। ये जिले किसके लिए प्रसिद्ध है आपको बताना है, ठीक है। तिलैया बांध झारखंड के कोडरमा और हजारीबाग जिले के निकट स्थित पहला बांध और जल विद्युत केंद्र है। ये जिले किसके लिए प्रसिद्ध है? क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, तो जी हाँ दोस्तों देखिए अभ्रक भंडार आप लोग का जो है इसमें राइट आंसर होगा, ठीक है। कोडरमा आप लोग जानते हैं अभ्रक भंडार के लिए जो है काफ़ी प्रसिद्ध है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, राज्य की खेल प्रतिभाओं को बढ़ावा देने के लिए झारखंड खेल प्राधिकरण द्वारा कौन सी योजना शुरू की गई है? यहाँ पर देखिए इसमें ऑप्शन दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर ये 20 है, खेल प्राधिकरण को जो है बढ़ावा देने के लिए झारखंड राज्य में कौन सी योजना शुरू किया गया है? तो दोस्तों यहाँ पर जो है सही आंसर होगा पे एंड प्ले योजना, ठीक है। यहाँ पर इसका जो है ए नंबर आप लोग का राइट आंसर होगा, क्वेश्चन नंबर 20 का ए नंबर सही आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, श्री नरेंद्र मोदी द्वारा शुरू की गई कौन से पहल के एक भाग के रूप में वर्ष 2016 में झारखंड ने अडानी और वेदांत जैसे बड़ी कंपनियों के साथ बासठ हजार करोड़ रुपए मूल्य के निवेश की प्रतिबद्धता आकर्षित करने का जो है दावा किया था, ठीक है। आपको बताना है इसमें श्री नरेंद्र मोदी द्वारा शुरू की गई कौन से पहल के एक भाग के रूप में वर्ष 2016 में झारखंड ने अडानी और वेदांत जैसे बड़ी कंपनियों के साथ बासठ हजार करोड़ मूल्य के निवेश की प्रतिबद्धता आकर्षित करने का दावा किया था। दोस्तों जो भी स्टूडेंट्स मेरे वीडियो को देखे हैं पहले, ये क्वेश्चन देखिए रिपीटेड क्वेश्चन है, आप लोग इसका आंसर दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 21, ये क्वेश्चन देखिए बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, इसलिए हम दोबारा ले, ले करके आए हैं ताकि आप लोग के दिमाग से हटे नहीं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 21 का देखिए डी आप लोग का जो है सही आंसर होगा, मेक इन इंडिया आप लोग का जो इसमें सही आंसर होगा। कितने करोड़ रुपए, तो देखिए बासठ हज़ार करोड़ रुपए का देखिए मूल्य निवेश प्रतिबद्ध का जो है आकर्षित किया है, ठीक है, मेक इन इंडिया के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, एक अलग राज्य झारखंड के निर्माण की मांग करते हुए एक ज्ञापन के साथ कौन सा ब्रिटिश कंपनी प्रस्तुत किया गया था? आपको बताना है सो, एक अलग राज्य झारखंड के निर्माण की मांग करते हुए एक ज्ञापन के साथ कौन सी ब्रिटिश कम सॉरी कौन से ब्रिटिश कमीशन प्रस्तुत किया गया था? क्वेश्चन नंबर 22, इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा साइमन कमीशन आप लोग का जो है इसमें राइट आंसर होगा, ठीक है।
दोस्तों देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर 23 है। इससे पहले दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, न्यू है तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। हर रोज़ यहाँ पर देखिए टेस्ट दे सकते हैं सुबह के दोस्तों, सुबह के पाँच बजे और देखिए दिन के जो है आप लोग का एक बजे यहाँ पर क्लासेस होती है। तो जरूर दोस्तों आप लोग क्लास को ज्वाइन कीजिए और अच्छे तरीके से तैयारी कीजिए। साथ में दोस्तों टेलीग्राम पर भी आप लोग का जो है क्विज लिया जा रहा है, तो टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों, ठीक है। इतना इतना सुविधा देने के बाद भी दोस्तों आप लोग अगर यदि नहीं जुड़ते हैं, नहीं फ्री में सारा चीज़ फ्री में है, कोई भी चार्ज नहीं लग रहा है, तो दोस्तों आप लोग जो मतलब अब हम क्या बोलें, ठीक है, अपना जो बेहतर भविष्य के लिए सो जरूर से जरूर सारे चीज़ क्लासेस अटेंड कीजिए और टेलीग्राम को ज्वाइन करके सब टेस्ट जरूर दें। यहाँ पर देखिए निम्नलिखित में से जो है सोन नदी जो झारखंड की प्रमुख नदियों में से एक है, कहाँ से उत्पन्न होती है? आपको बताना है सो सोन नदी कहाँ से उत्पन्न होती है, आपको ये बताना है। तो दोस्तों देखिए इसका जो है क्वेश्चन नंबर 23 और इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा अमरकंटक दोस्तों, ठीक है। हमको ये दोस्तों यहाँ पर देखिए राइट आंसर होगा अमरकंटक। सोन नदी जो है सो यहाँ पर जो है झारखंड की ये आप लोग का देखिए उत्तरवर्ती नदी हो जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पर ये सोन नदी निकल करके जो है कहाँ मिल जाती है, तो ध्यान रखना सो ये सोन नदी निकल के गंगा में जा करके जो है मिल जाती है, ठीक है, क्योंकि उत्तरावर्ती नदी है और उत्तरावर्ती झारखंड की उत्तरावर्ती नदी जितने भी है दोस्तों कुल मिलाकर मतलब हम लगभग लगभग नाइन नदियाँ जो है झारखंड की उत्तरावर्ती नदी है और सभी नदियाँ जो है दोस्तों झारखंड के यहाँ उत्तरावर्ती नदियाँ इनके जो है सहायक नदी हो या तो फिर देखिए गंगा नदी में जा करके जो है मिल जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, सो क्वेश्चन नंबर 24 देखिए, टाटा पिगमेंट कंपनी भारत में लोह के सिंथेटिक लाल और पीले ऑक्साइड के उत्पादन के काम में लगी हुई है, वह झारखंड में निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ स्थित है? टाटा पिगमेंट कंपनी भारत में लोह के सिंथेटिक लाल और पीले ऑक्साइड के उत्पाद उत्पादन में काम में लगी हुई है, वह झारखंड में निम्नलिखित में निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ है, आपको बताना है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 24 का देखिए सही आंसर होगा डी नंबर, सो जमशेदपुर आप लोग का जो है इसमें राइट आंसर होगा, ठीक है। देखिए सो क्वेश्चन यहाँ पर टाटा पिगमेंट कंपनी भारत में लोह के सिंथेटिक लाल और पीले ऑक्साइड के उत्पादन के काम में लगी हुई है, वह झारखंड में निम्नलिखित स्थानों में कहाँ स्थित है? देखिए जमशेदपुर आप लोग का जो है इसमें सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर 25 देखिए खेरवाल बंसा धर्म पोथी, खेरवाल बंसा धर्म पोथी संथाल धर्म पर आधारित एक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? खेरवाल बंसा धर्म पोथी संथाल धर्म पर आधारित एक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? क्वेश्चन नंबर 25 देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा सो ए नंबर मांझी रामदास टुडू रोसाक आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा। तो दोस्तों देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 26 है और बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन है। फिर दोबारा से यहाँ पर देखिए अच्छा क्वेश्चन आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं। ये क्वेश्चन नंबर 26 आप लोगों को देखिए बिहार स्पंज आयरन संयंत्र अवस्थित कहाँ पर है, आपको ये बताना है।
क्वेश्चन नंबर 26 दोस्तों, इस क्वेश्चन का आप लोगों को सही आंसर देना। आदित्यपुर, सोनारी, चांडिल, तमाड़, आप लोगों का इसका सही आंसर क्या होगा? बिहार स्पंज आयरन संयंत्र अवस्थित है कहाँ पर? तो इसका देखिए सही आंसर होगा सो सी नंबर, ठीक है, चांडिल आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा, ध्यान रखना सो चांडिल, ठीक है। बिहार स्पंज आयरन संयंत्र अवस्थित है चांडिल में। आइए क्वेश्चन नंबर 27 देखते हैं, भारत के किस राज्य में स्वतंत्र देखिए सर्वप्रथम मुख्यमंत्री जन वन योजना को जो है आरंभ किया गया? क्वेश्चन नंबर 27 दोस्तों यहाँ पर देखिए बताना है कि भारत के किस राज्य में सर्वप्रथम मुख्यमंत्री जनवन योजना का जो है आरंभ किया गया। तो 27 का देखिए बी नंबर आंसर होगा, झारखंड आप लोग का जो इसमें सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन यहाँ पर बढ़ते हैं, देखिए झारखंड में विधवाओं के लिए लागू भीमराव अंबेडकर आवास योजना के तहत वित्तीय वर्ष 2016-17 में कुल निर्मित किए जाने वाले आवासों की संख्या आपको बताना है। 2016-17 में देखिए कुल निर्मित किए गए आवासों की संख्या आपको बताना है। ये रहा देखिए 2016-17 का आपको निर्मित कुल आवासों की संख्या बताना था कि झारखंड विधवाओं के लिए भीमराव अंबेडकर आवास योजना के तहत वित्तीय वर्ष 2016-17 में कुल निर्मित किए गए आवासों की संख्या। क्वेश्चन नंबर 28 का देखिए डी नंबर आप लोग का जो सही आंसर होगा ग्यारह हज़ार, ठीक है दोस्तों। अगर यदि आपको मालूम हो तो यहाँ पर देखिए जरूर बताइएगा दो हज़ार इक्कीस और बाईस का देखिए आप लोग को जो है अपडेट देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 29, अगर यदि दोस्तों आपके पास अपडेट नहीं होती तो जरूर से आप लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ सारा चीज़ देखिए आप लोग को अपडेट मिल जाएगा, ठीक है। इस सारा चीज़ वहाँ पर करंट अफेयर्स का भी वहाँ पर देखिए आप लोग को जो है क्विज होगा, तो जरूर से आप लोग जो है ज्वाइन कर लीजिएगा टेलीग्राम को। देखिए क्वेश्चन नंबर 29 बढ़ते हैं यहाँ पर झारखंड सरकार द्वारा योजना बनाओ प्रयास की शुरुआत जो है कब की गई? क्वेश्चन नंबर 29 का देखिए डी नंबर आप लोग का जो है सही आंसर होगा 2016 में। ध्यान रखना सर, योजना बनाओ प्रयास जो है शुरुआत कब किया गया था? 2016 में। अगला क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर 30, यहाँ पर झारखंड झारखंड सरकार के देखिए विनिर्माण क्षेत्र से जुड़े श्रमिकों के लाभ के लिए सरस्वती योजना की शुरुआत किस वर्ष की गई आपको बताना है। सो क्वेश्चन नंबर 30 सरस्वती योजना की शुरुआत देखिए कब हुआ है। क्वेश्चन नंबर 30 का देखिए डी नंबर आप लोग का जो है राइट आंसर होगा 2014 में जो है सरस्वती योजना की जो है शुरुआत किया गया है विनिर्माण क्षेत्र से जुड़े श्रमिकों के लिए, ठीक है। सरस्वती योजना की शुरुआत किया गया है जो कि 2014 में देखिए स्टार्ट किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 31 देखेंगे दोस्तों, और सारे क्वेश्चन देखिए आप लोग यहाँ पर थोड़ा मतलब नंबरिंग में प्रॉब्लम है, इससे कोई दिक्कत नहीं होने वाली आप लोगों के लिए, उम्मीद करते हैं आप, आप लोगों से, और थोड़ा एडजस्ट कीजिए आप लोग भी। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है, झारखंड मुक्ति मोर्चा जेएमएम से झारखंड का मुख्यमंत्री इनमें से देखिए इनमें से कौन है आपको बताना है, ठीक है। जेएमएम से मुख्यमंत्री कौन है आपको ये बताना है।
तो दोस्तों देखिए इस क्वेश्चन का आप लोग का सही आंसर क्या हो जाएगा, तो ध्यान रखना दोस्तों ये नंबर आप लोग का जो है सही आंसर होगा, हेमंत सोरेन आप लोग का देखिए सही आंसर होगा। झारखंड मुक्ति मोर्चा यानी जेएमएम से झारखंड का मुख्यमंत्री इनमें से कौन है? तो देखिए मुख्यमंत्री जो है हेमंत सोरेन है, आप लोग जानते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए सो निम्न में से कौन जो है झारखंड का सबसे लंबे समय तक जो है मुख्यमंत्री रहा है, आपको बताना है दोस्तों, ठीक है। सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री कौन रहे हैं झारखंड के? क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखिए दोस्तों, देखिए बी नंबर आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा दोस्तों, अर्जुन मुंडा आप लोग का जो इसमें सही आंसर होगा, ठीक है। तो ध्यान रखना दोस्तों मुख्यमंत्री लंबे समय तक जो है अर्जुन मुंडा रहे हैं। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं सो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है कि निम्नलिखित में से कौन कौन वर्ष 2000 में झारखंड के पहले राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया था? निम्नलिखित में से जो है कौन वर्ष 2000 में झारखंड के पहले राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया था? तो देखिए किसे किया गया था आपको बताना है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखिए ये रहा आप लोग का थर्टी थ्री और इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा दोस्तों सी नंबर श्री प्रभात कुमार आप लोग का जो है इसमें राइट आंसर होगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों श्री प्रभात कुमार झारखंड के जो है पहले राज्यपाल के रूप में देखिए नियुक्त किया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर देखते हैं, राज्य रांची जो है औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण Ranchi R I A D A A का जो है क्षेत्र निम्नलिखित कमिश्नर निम्नलिखित कमिश्नर से किस क्षेत्र तक जो है सीमित है आपको बताना है। क्वेश्चन देखिए दोबारा रिपीट कर रहे हैं सर, रांची औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण रांची का क्षेत्र निम्नलिखित कमिश्नर से किस क्षेत्र तक सीमित है, ठीक है। तो आपको बताइए सो कोल्हान कमिश्नर, उत्तरी छोटा नागपुर कमिश्नर, दक्षिणी Chota Nagpur commissioner, Palamu commissioner, Santhal Pargana commissioner. Question number thirty four और इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा सो सी नंबर जो कि दक्षिणी छोटा नागपुर और पलामू कमिश्नर इसका जो है राइट आंसर होगा। रांची औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण रांची का निम्नलिखित रांची का जो है क्षेत्र निम्नलिखित कमिश्नर से किस कमिश्नर तक जो है सीमित है? तो यहाँ पर देखिए दक्षिणी छोटा नागपुर और पलामू कमिश्नर तक जो है सीमित है। अगला क्वेश्चन देखिए question number thirty five, rock garden Jharkhand के किन शहरों में स्थित है? क्वेश्चन थर्टी फाइव दोस्तों इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा रांची आप लोग का देखिए राइट आंसर होगा। रॉक गार्डन जो है झारखंड के किस शहरों में स्थित है? रांची आप लोग का देखिए राइट आंसर होगा। दोस्तों आप हमारे टेलीग्राम को अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो जरूर ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों, वहाँ पर क्विज होती है, क्विज को आप लोग जरूर ज्वाइन कीजिए दोस्तों, इसलिए बार बार हम रिपीट कर रहे हैं, आप लोग क्विज को जरूर आप लोग ज्वाइन कीजिए। यहाँ पर देखिए बोकारो जिले में ज़मीन की औसत, बोकारो जिले में ज़मीन की औसत ऊंचाई क्या है आपको बताना है। बोकारो जिले में ज़मीन की औसत ऊंचाई। क्वेश्चन नंबर देखिए दोस्तों थर्टी सिक्स और सोच के जवाब दीजिए सो इसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूजन होंगे, जो पढ़े हैं वो नहीं पढ़े तो उसको तो आता ही नहीं होगा ये क्वेश्चन, हम जान रहे हैं, नया क्वेश्चन लग रहा है आप लोगों को। बोकारो जिले में ज़मीन की औसत ऊंचाई क्या है, लेकिन दोस्तों देखिए पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का देखिए ये नंबर आप लोग का राइट आंसर होगा, औसत जो है समुद्र तल से दो सौ दस मीटर आप लोग का देखिए इसमें जो है राइट आंसर होगा, ठीक है। तो ध्यान रखिए तो बोकारो जिले में जो है ज़मीन की औसत ऊंचाई क्या है दो सौ दस मीटर समुद्र तल से।
अगले क्वेश्चन यहाँ पर बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 37, चतरा जिले का भौगोलिक क्षेत्र क्या है, आपको ये बताना है दोस्तों। क्वेश्चन 37 देखिए, चतरा जिले का भौगोलिक क्षेत्रफल क्या है। इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा दोस्तों ए नंबर 3706 वर्ग किलोमीटर आप लोग का जो है राइट आंसर होगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, चतरा जिले का भौगोलिक क्षेत्रफल क्या है, तो 3706 वर्ग किलोमीटर। अगला क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर 38, भारत में एकमात्र जगह है जहां ज्योतिर्लिंग और शक्तिपीठ एक साथ है। ठीक है, आपको बताना सब भारत में एकमात्र जगह है जहां ज्योतिर्लिंग और शक्तिपीठ एक साथ है। तो क्वेश्चन नंबर 38 का देखिए बी नंबर आप लोग का जो है राइट आंसर होगा। आपको बताना है दोस्तों कि कितने नंबर का ज्योतिर्लिंग है ये, और ये भी बताना है दोस्तों कितने नंबर का शक्तिपीठ है। जरूर कमेंट करना है दोस्तों, ठीक है। ये दोनों क्वेश्चन आप लोग को जो है कमेंट करना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हम बार बार हम हालांकि ये क्वेश्चन को हम पढ़ा चुके हैं, आप लोगों को रिपीट करा चुके हैं, फिर भी दोस्तों आप लोग से हम पूछ रहे हैं तो आप लोग जरूर जवाब दीजिएगा जिनको आता है। किस साल पूर्वी सिंहभूम जिला का गठन किया गया है, आपको आंसर देना है। क्वेश्चन नंबर 39 और इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा दोस्तों बी नंबर, पूर्वी सिंहभूम जिला का गठन जो है 16 जनवरी 1990 को किया गया है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर 39 का बी नंबर आप लोग का जो है राइट आंसर होगा 16 जनवरी 1990। पूर्वी सिंहभूम, सॉरी पूर्वी सिंहभूम है, पूर्वी सिंहभूम जिला का गठन जो है 16 जनवरी 1990 को जो है गठन किया गया। लास्ट क्वेश्चन दोस्तों और अंतिम क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, किस वर्ष में गढ़वा जिले का गठन किया गया था। क्वेश्चन नंबर 40 देखिए दोस्तों और अंतिम क्वेश्चन है, इसका देखिए राइट आंसर होगा ए नंबर 1 अप्रैल 1991 आप लोग का जो इसमें सही आंसर होगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों 1 अप्रैल 1991 आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा। दोस्तों आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक दे दिया हुआ डिस्क्रिप्शन में। अगर ये लिंक, लिंक से ओपन नहीं हो रहा है टेलीग्राम को तो job information 0 टाइप करना है बिना स्पेस का, ठीक है। job information 0 बिना स्पेस का टाइप कीजिए और सर्च कर लीजिए दोस्तों टेलीग्राम को, टेलीग्राम पर, ठीक है। तो आप लोग को मिल जाएगा। जिस तरह लोगो देख रहे हैं यूट्यूब में, मतलब थोड़ा हल्का लाल कलर का है, उसी टाइप आप लोग को देखिए मिल जाएगा, ठीक है। तो ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों, धन्यवाद।